स्वचालित सोल्डरिंग यह ऐसी प्रक्रिया है जिसमें पीसीबी यानी प्रिंटेड सर्किट बोर्ड के प्रयोग और विकास के लिए विभिन्न तरह की स्वचालित मशीनों का उपयोग करके बड़े पैमाने पर पीसीबी का उत्पादन किया जाता है। डिज़ाइन और विकास के इस दृष्टिकोण को आधुनिक इलेक्ट्रॉनिक उद्योग के विकास और उभरती मांगों को पूरा करने के लिए चुना जाता है। यह एक इलेक्ट्रॉनिक असेंबली के उत्पादन की प्रक्रिया है, जिसमें बड़े पैमाने पर पीसीबी पर इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों को सोल्डर किया जाता है। इस प्रक्रिया में पिघले हुए सोल्डर की एक बड़ी मात्रा जो एक टैंक में भरी होती है, वह धातु कंपोनेंट्स को पीसीबी से जोड़ती है। इसके अलावा कंपोनेंट्स को स्वचालित रूप से पीसीबी पर रखा या इंसर्ट किया जाता है। साथ ही साथ इसी समय लोडेड पीसीबी को सोल्डर के स्वचालित प्रवाह के माध्यम से पारित किया जाता है। इसके अलावा सोल्डर प्रवाह या स्प्रे पीसीबी के उन धातु रहित क्षेत्रों को गीला कर देता है जिन पर मास्क नहीं लगा होता। इधर एक सुरक्षात्मक परत सोल्डर को इलेक्ट्रॉनिक कनेक्शन में प्रवेश करने से रोकने का कार्य करती है। इस तरह से यांत्रिक और बिजली के कनेक्शन के बीच एक विश्वसनीय दूरी बनाई जाती है। इसका लाभ कंपोनेंट्स को सोल्डर करने की ऐसी प्रक्रिया के डिज़ाइन और विकास में मिलता है जो मानवीय तरीकों से तेज हों। इधर यह ध्यान देना महत्वपूर्ण है कि हालाँकि स्वचालित सोल्डरिंग मशीनें कई प्रकार की होती हैं, परंतु कंपोनेंट्स को सोल्डरिंग करने का बुनियादी ऑपरेशन एक जैसा रहता है।